पुलिस, ये वो नाम है जो समाज में अपना एक अलग ही ओहदा रखता है। दुख की घड़ी हो, सुख का क्षण हो, लोगों को त्योहार के समय सुरक्षित रखना हो या किसी विपत्ति से बचाना हो, ये सारी चीज़ें बिना पुलिस की सहायता से पूरी नहीं हो सकती। इस समय हमारा देश खतरनाक महामारी कोरोना से जूझ रहा है और सरकार, प्रशासन, पुलिस अधिकारी, डॉक्टर, नर्सेस, सभी मेडिकल स्टाफ अपने स्तर पर नागरिकों की सुरक्षा में लगे हुए हैं। इस समय देश में लगभग साढ़े तेरह हजार से ज़्यादा लोग कोरोना से पीड़ित हैं और 450 लोगों की मौत भी हो चुकी है। देश में मध्य प्रदेश का पांचवा स्थान है, जहां अब तक एक हज़ार एक सौ चौंसठ कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। कोरोना से मध्य प्रदेश में 55 लोगों की मौत भी हो चुकी है। वहीं मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी कहे जाने वाले इंदौर में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा। इंदौर में अब तक 842 संक्रमित मरीज पाए गए हैं। इंदौर का पूरा पुलिस अमला और प्रशासन नागरिकों की सुरक्षा में लगा हुआ है। इसी बीच एक ऐसे पुलिस अधिकारी हैं जो अपने कर्तव्यों का बखूबी निर्वहन करते हुए इंदौर वासियों की सुरक्षा में लगे हुए हैं और अब तक ज़रूरी व्यवस्थाएं पहुंचाने की कोशिश में हैं। जी हाँ, इंदौर कलेक्टर मनीष सिंह की कार्यप्रणाली उस मजबूत दीवार की तरह है जिसे तोड़ना मुश्किल है। दिन रात एक कर कलेक्टर मनीष सिंह अपने साथी अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ मिलकर इंदौर को कोरोना मुक्त बनाने में पूरा सहयोग कर रहे हैं। जब से इंदौर में कोरोना के केस बढ़ना चालू हुए, तब से कलेक्टर मनीष सिंह ने कड़े निर्देश जारी करते हुए नागरिकों से घर में रहने की अपील की है। शहर को सैनिटाइज किया जा रहा है। ड्रोन से सैनिटाइजेशन करने वाला इंदौर पहला शहर है जहां इस तरह का उपयोग किया गया है। ड्रोन की मदद से सड़कों का सैनिटाइजेशन किया गया। इस काम में कलेक्टर मनीष सिंह की एक अहम भूमिका रही। इसके अलावा कलेक्टर मनीष सिंह लोगों को घर-घर तक किराना पहुंचाने वाले अभियान का भी खुद संचालन कर रहे हैं और इस कोशिश में है कि नागरिकों तक जल्द से जल्द सामान पहुंचाया जा सके ताकि उन्हें किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। इस योजना को धरातल पर लाने के लिए कलेक्टर मनीष सिंह ने डोर टू डोर कचरा गाड़ी के पीछे कुछ कर्मचारियों को लगाया है जो घर घर के सामान की लिस्ट तैयार कर रहे हैं और लिस्ट को कार्यालय भेजकर वहां से सभी ज़रूरी चीज़ें ज़रूरतमंदों तक पहुंचाई जा रही है।
इसके साथ ही कलेक्टर एवं जिला दंडाधिकारी मनीष सिंह ने कोविड केयर सेंटर बनाने के लिए जिला मुख्यालय के होटल अमर विलास एबी रोड के लगभग छप्पन कमरे और होटल वाटर लिली बाईपास के सौ कमरे तथा शेल्बी हॉस्पिटल आरएस भंडारी मार्ग अधिग्रहित कर लिए हैं। इंदौर शहर में कोरोना कोविड 19 संक्रमण से निजात पाने के लिए और इंदौर शहर के निवासियों को समुचित इलाज एवं स्वास्थ्य लाभ के लिए इंदौर शहर में कोविड 19 पॉजिटिव मरीजों के लिए कोविड केयर सेंटर की स्थापना इन होटलों में की जाएगी। कलेक्टर मनीष सिंह के निर्देशन में इंदौर जिले में कोरोना वायरस से निपटने के लिए सभी तरह के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं। जिले में वृहद सैंपल, वृहद टेस्टिंग तथा वृहद सर्वे कर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। इंदौर शहर में प्रति मिलियन 2000 सैंपल लेकर उनकी टेस्टिंग कराई जा रही है। ये संपूर्ण देश में सर्वाधिक है। उल्लेखनीय है कि इंग्लैंड में सैंपल दर 2800 प्रति मिलियन है। इसके फलस्वरूप पॉजिटिव मरीजों की संख्या भी ज़्यादा आ रही है। उन्होंने कहा कि अभी वर्तमान में जो पॉजिटिव आ रहे हैं वो पूर्व में किए गए क्वारंटाइन मरीजों में से हैं। नए मरीजों की संख्या में कमी आई है। इंदौर में मरीजों के सैंपल और टेस्टिंग लेने पर ध्यान देने के साथ शहर में सघन सर्वे पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। अभी तक छः से सात लाख व्यक्तियों का सर्वे पूरा कर लिया गया है। इस सर्वे का लक्ष्य है बारह लाख से ज़्यादा लोगों का सर्वे हो। अभी तक 500 टेस्टिंग प्रतिदिन करने की क्षमता है और शीघ्र ही इस क्षमता को बढ़ाकर 600 टेस्टिंग प्रतिदिन किया जाएगा। 10 से 15 दिन के बैकलॉग के सैंपल की टेस्टिंग पूरी हो रही है। जो मरीज आ रहे हैं वो पूरे होम क्वारंटाइन या संस्थागत क्वारंटाइन के हैं। नए प्रकरणों में कमी आई है और उम्मीद की जा रही है कि बेहतर परिणाम मिलेंगे। इंदौर में नए अस्पताल चिन्हित कर बेड की संख्या भी बढ़ाई जा रही है। हाल ही में भारत सरकार का केंद्रीय अध्ययन दल कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए इंदौर में किए जा रहे कार्यों के संबंध में इंदौर पहुंचा। दल के सदस्यों ने कोरोना वायरस के रोकथाम तथा इससे निपटने के लिए किए जा रहे कार्यों और प्रयासों की जानकारी ली। संभागायुक्त आकाश त्रिपाठी और कलेक्टर मनीष सिंह ने अध्ययन दल को इंदौर में किए जा रहे कार्यों और प्रयासों की जानकारी दी। अध्ययन दल ने इंदौर में अभी तक किए गए कार्यों की सराहना की। कलेक्टर और जिला दंडाधिकारी मनीष सिंह के आदेश पर इंदौर जिले में कोविड 19 को दृष्टिगत रखते हुए लॉकडाउन और कर्फ्यू के दौरान कृषि क्षेत्र में उर्वरक, बीज, कीटनाशक के वितरण एवं परिवहन व्यवस्था के संबंध में विभिन्न स्तर पर शर्तों सहित छूट प्रदान की गई है।
इस आदेश के तहत इंदौर के लसूड़िया मोरी तथा पालदा क्षेत्र में अधिकतर कंपनियों के गोदाम और प्रक्रिया केंद्र होने से खरीफ मौसम को दृष्टिगत रखते हुए गोदामों से आवक और डिस्पोज करने हेतु प्रतिष्ठान बीज, उर्वरक और कीटनाशक औषधि व्यवसाय करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। कीटनाशक औषधि निर्माण एवं परिवहन कंपनियों का कारोबार करने के लिए उनको कीटनाशक औषधि का विनिर्माण एवं परिवहन करने की अनुमति दी गई है। जिस वाहन में बीज उपार्जित कर परिवहन किया जा रहा है या पैकिंग, टैगिंग बीज का परिवहन किया जा रहा है, उस वाहन को कर्फ्यू और लॉकडाउन के प्रतिबंधों से मुक्त किया गया है। कंपनी का प्रतिष्ठान, ऑफिस या गोदाम अगर कंटेनमेंट एरिया में आता है तो ये अनुमति अपने आप ही निरस्त हो जाएगी। वाहन पर बीज, दवा, उर्वरक के लिए सक्षम अधिकारी द्वारा प्रदाय लाइसेंस रखना अनिवार्य होगा और मांगने पर दिखाना होगा। वाहन पर इस संबंध में सूचना भी चिपकानी होगी। बीज, उर्वरक और कीटनाशक दवाओं के परिवहन, बीज प्रोसेसिंग विनिर्माण इकाई को सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक विभिन्न प्रक्रिया हेतु छूट दी गई है। इन इकाइयों को लॉकडाउन और कर्फ्यू के निर्देशों का पालन करना होगा। इन्हें स्वास्थ्य सुरक्षा संबंधी उपाय करने होंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। खाद, बीज और दवा, कृषि आदान का परिवहन एसआर और एसडीएम कंपाउंड लसूड़िया मोरी देवास नाका से मांगलिया बाईपास से किया जाएगा। जिला प्रशासन द्वारा चुनिंदा व्यापारियों और अस्पताल संचालकों को बैंकिंग लेन देन की छूट दी गई है। शहर में एम्बुलेंस की भी कमी पड़ने लगी है, क्योंकि कोरोना मरीजों के अलावा अन्य मरीजों की संख्या भी कम नहीं है। अभी तीन दिन पहले ही एक मरीज को स्कूटी पर लाना पड़ा, जिसकी मौत हो गई। लिहाजा कलेक्टर के निर्देश पर 50 ओला टैक्सियों को एम्बुलेंस के रूप में चलाया जाएगा। ये टैक्सियां मरीजों के घर से अस्पताल और दूसरी जगह शिफ्ट करने में इस्तेमाल होंगी। साढ़े ग्यारह बजे नेहरू स्टेडियम में इस सेवा की शुरुआत की गई। कंट्रोल रूम के जरिए इन सभी ओला टैक्सियों को कोई भी मरीज बुक कर सकेगा और 10 अतिरिक्त शव वाहनों की व्यवस्था भी की गई है। धीरे धीरे कर शहर के सभी निजी बंद पड़े अस्पतालों में स्वास्थ्य सेवाएं बहाल करवाई जा रही हैं। कलेक्टर मनीष सिंह का पूरा जोर अधिक से अधिक मरीजों का समय पर उपचार करवाना है, क्योंकि दिल्ली से पुराने नमूनों के एक साथ जांच रिपोर्ट आने के चलते कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़ गई है। अभी तक 160 ग्रीन कैटेगरी के हॉस्पिटल को भी तैयार कर दिया है, जहां पर अन्य बीमारियों के मरीजों को भर्ती करने से लेकर उनके उपचार करने की सुविधा शुरू की गई है। वहीं अभी सभी डॉक्टरों को भी कहा गया है कि वो रोज़ाना अपने मरीजों को फ़ोन लगाकर उनके और परिजनों के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी लेते रहें। इन सारी सुविधाओं के साथ कलेक्टर मनीष सिंह शहर को सुचारू रूप से चलाने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। हम सलाम करते हैं कलेक्टर मनीष सिंह के जज्बे को।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.